मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ देसी मैगी की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है एंड इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने यहाँ पर लिया है पानी एंड इसमें ऐड करी हूँ मैगी। तो एक मैंने चौदह वाला पैक लिया है एंड एक मैंने सात वाला लिया है। तो बस हम मैगी को यहाँ पर सेवेंटी टू एटी परसेंट तक ही बॉयल करेंगे, कम्प्लीटली बॉयल बिल्कुल नहीं करना है। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पर छान लिया है एंड ठंडे पानी से वॉश कर देंगे एंड थोड़ा सा तेल ऐड कर देंगे एंड मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारी मैगी है वो बिल्कुल भी स्टिकी ना हो। एंड नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया पैन और इसमें ऐड कर रही हूँ कुकिंग ऑयल और साथ में ऐड कर रही हूँ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ और साथ में अनियन ऐड कर रही हूँ। हल्का सा सॉटे कर लेंगे एंड उसके बाद ऐड करेंगे थोड़ी सी सब्जियाँ, जिसमें मैंने यहाँ पर लिया फ्रेंच बीन्स, कैप्सिकम, लंबा लंबा टमाटर को कट कर दिया बिना बीज का और साथ में कैरेट और फ्रेश पी लिया है। तो बस इसे भी हम हल्का सा सॉटे कर देंगे, मतलब सब्जियों को कम ही भूनना है ताकि जो उसका क्रंच है वो मेंटेन रहे। एंड नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ मैगी का टेस्ट मेकर। तो दो पैकेट था, दोनों मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है और साथ में टेस्ट अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। एंड थोड़ा सा मैं यहाँ पर चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ, चाहो तो आप रेड चिली पाउडर ऐड कर सकते हो। एंड थोड़ा सा ऑरिगेनो ऐड करेंगे। एंड एक बड़ा चम्मच मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा पास्ता सॉस ऐड कर रही हूँ। तो आप यहाँ पर टोमेटो केचप या फिर शेजवान सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड उसके बाद ऐड कर देंगे बॉयल किया हुआ मैगी एंड बिल्कुल अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। जब बिल्कुल परफेक्टली मिक्स हो जाए तो लास्ट में ऐड करेंगे बिल्कुल फाइन चॉप किया हुआ कैबेज। लास्ट में ऐड करना बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। एक बार मिक्स करेंगे एंड फाइनली स्प्रिंकल कर देंगे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। एंड सच में इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा, तो आपको एक बार इस तरीके से तो ज़रूर से ट्राई करना चाहिए। ट्राई करो एंड उसके बाद रेसिपी कैसी बनी मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर करना। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड अगर चैनल पर नए तो प्लीज़ से सब्सक्राइब कर लो।